हमारा घर एक छोट इसे नन्ने से ग्रह पर बसा है ये ग्रह हम सबको अपनी गोद में लिये हुए खूम रहा है और इस विशाल ब्रह्मांड में जीवन की उपस्तिती का परिच्व दे रहा है इस ग्रह पर अनेक जीव जनतों हैं जो जिन्दा रहने के लिए कोई भी कसर बाकी नहीं रखते हैं कुछ जीव मासा हरी होते हैं तो कुछ भूल पत्ते खाकर शाका हरी जीवन पिताते हैं पर यह सब आपस में मिल जुल के रहते हैं हम सभी प्राणी पेड़ पौदे जिस ग्रह पर साथ साथ रहते हैं उसे प्रिच्वी कहते हैं जानवर और मनिश्य दोनों को मिलकर रहना होगा यह याद रखना होगा कि कहीं अपने स्वार्थ के लिए यह सुंदर जंगल नश्टना हो जाएं अरे छोड़ो यह सब आते हैं इसकी सवज में नहीं आईगी बहुत चोटा है अभी लगता है इस नीदा रही आवादी और सभीता से दूर कितने मजी से सो रहा है तो डर किसे कहते हैं यह मासून जानता तक नहीं पड़ा होकर हमारा पीठा हमारे पच्चिन पचलेगा और इस जंगल से दोस्ती करके प्रकृती को नश्ट होने से बचाएगा है ना लो चकते हैं इसके उठने से पेल ही जंगल से मिट्टी और जल की नमूने ले आते हैं आराम से सोना यहां हवा और पानी में कितनी ताज़की है है ना मैं अब यह कुछ नहीं कह सकता पहले मुझे मिट्टी और पानी की नमूनों को चाचना होगा कि कहीं प्रदूशां का जहर यहां तक तो नहीं पहुच गया तो हुआ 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 बाप बाप पाप बाप लुड ओड बुड लड बुड आदम भू मुझे इनसानों से नफरत है तबाकी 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 हाँ हाँ क्या है शेरखान मनुष्य की गंधा रही है जाकर ढूनों से पर आप मनुष्य का सिकार नहीं कर सकते यह नियम की विरुद्ध है यह जंगल के नियम के खिलाव है शेरखान यहाँ के नियम मैं बनाता हूँ क्या समझे जाओ समझ गया जाता हूँ शेरखान अजय को आप में लगता है आप्मी का बच्चा है क्या कर रहे हो जोड़ो यह तो पादल कर देगा अब तु खर जाओ अरे बाबा अब यह रोना बंद भी करो ओ तु तु तुमें यह खेल अच्छा लग रहा है जरा ठीक से बड़े किस्मत वाले हो जो मुझ जैसे सीधे साधे अजगर के पलने पड़े अजगर न अच्छा होता है न बुरा निरबर इस पर करता है कि बेट खाली है भाँ ना ना भालू हमें बदना मत करो मैं जंगल के काइदे कानून जानता हूँ मेरे साथ क्या होगा अगर मैंने मनुश्यों को खाना शुरू किया यह तो मनुष्य का बच्चा है ने करीब से कभी नहीं देखा कि अग्णर अग्णर करता है कि प्यारा बच्चा चाहे सभी प्राडी पजपन में प्यारे लगते हैं बड़ा होकर ये जंगल के लिए खत्रा बन सकता है लगता है तुम ठीक कहते हो इसकी माता पिता इसे ढूंड रहे होंगे इसे फॉरन सुरक्षित जगे ले जाना चाहिए हां खयाल पुरा नहीं है का रुको कहां जा रहे वो मनुशों के बारे में अच्छी जान काई रखता है वादा करो तुम बगीरा को लेकर तुरंत वापिस आओगे और रास्ते में रुकोगी नहीं सुने के लिए कोशिश करूँगा आँ बेचर पैरा मुन्ना मेरा बेटा कहां चला गया मॉगली क्या हुआ यह नहीं है मैं उसे यह सोता हुआ चोड़ गई थी उसके पालने में कहां गया क्या पता शाय जंगल की तरफ चला गया हो दख लोग करूँ यह यह बड़ गया हुआ यह लुट कि भालने में आप सांगा जोड़ लोग दिरा आप मॉ़ल का मॉ़ल गया हुआ जबल में रूबंफ़ लोगया हँ फुआ एलोग जुआ जड़ा हुआ यह जब़का चला जूबंगा 먹ली फुआ जुआ ज़ता का कौन है कैसे हो बगीरा क्या बात है हमें एक मनुष्य का बच्चा मिला है जंगल में जंगल में और मनुष्य का बच्चा हाँ इस वक्त वो भलू के पास है लेकिन हमें उसे फोरन जंगल के बाहर करना होगा पता नहीं क्या मुसिबत आजाए मुझे तुमारी मदद चाहिए इसलिए कि कभी मनुष्यों ने मुझे पाला था हाँ, लेकिन जंगल में तो तुम्हें सभी अपने दोस्त की दर समझते हैं ना मुझे किसी की दोस्ती की जरूरत नहीं पर सुनो बगीरा शेर खान हाँ, लगता है तुमारे उस मनुष्य के बच्चे ने गडबड शुरू कर दी है क्या करे? बच्चे के माबाप को जंगल से ढूण कर निकालो कहीं उन पर शेर खान की निजर न पड़ जाए तो बच्चे को? मुझे और भी काम है यहाँ सभी कुछ एक साथ क्यों होता है? शुर का मतलब मुसीबत शेर खान आ रहा है उटो, जागो, हमें यह से जाना होगा ओ पर कहा गया मेरा बेटा मोगली मोगली मोगली, कहा हो तुम तीदर क्या किया है तुमने मोगली के साथ? जवाब तो, बोलो वो कहा है? कहा है? कहा है मेरा बेटा? बोलो पर मोगली का क्या होगा? तो देना बद्दो, क्या हम कुछ नहीं कर सकते? वापस चलो पर मेरा बेटा जो मत हम वापस फिराएगी उसे ठूडने जवादा करता हूँ, चलो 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 पर चलो चलो शेर खान मैने ढूंड लिया ओन मनुष्यों को अब आएगा मसा अगर तुम आदमी का शिकार करोगे तो वे लोग हम पर हमला कर देंगे पहीरा और यही जंगल का नियम है कि हम जैसे जानवर मनुष्य का शिकार नहीं करेंगे क्या तुम्हें याद नहीं भूल गए मुझे परवाह नहीं जानता हूं फिर भी चेताओं निदेने आया था बेतर होगा कि तुम खरवोश काई शिकार करो क्या कहा तुमने शेर खान समय मत गवाओ वरना वो लोग हाथ से निकल जाएंगे अगर तुम मुझे रोकना चाहते हो तो नीचे उत्रो बगीरा तुम्हारी मर्जी मेरे पास समय नहीं है हाँ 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 हुआ करने जा करें हाँ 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 ह네 यह मनुश्य देज क्यों नहीं दोड सकते अगीरा नीचे उत्रो अगीरा शेर खान कहीं से एक और मनश्य की गंध आ रही है छुटे बच्चे की जुटे बच्चे की अगे शेर खान नहीं दिख रहा है लगता है पीछा करना छोड़ दिया कर दीच्चे कार वङल की युटी बच्चे कारक मारू भाग्ध मारा फ。 अरे भालू तुम कहां भागे जा रहे हो तो अड़ो जल्दी मैं जल्दी में हूँ अच्छा अब पता चला मनुष्री का बच्चा कैसा दिखता है अब देखो बच्चू अब सीदे घर चले जाओ जाओ सीदे माँ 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 देखो तबाकी मैं तुम्हें मनुष्र का शिकार नहीं करने दूंगा जीरगार क्व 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 मλι में क्व सक कि अधिन इस पाट बांट अधिन के अधिन वाइब है कि अधिन अधिन लुए ना है आरे यह तो मुश्का पच्छा है यह कर दो से आया लगता है पहिचारा जंगल में रास्ता को दिया है कितना प्यारा है देखो कैसे दूद पी रहा है, बिल्कुल हमारी बच्चों की तरह लिपता है, बैचारा पूखा है इसकी तबियत तो ठीक है ये तो शेर खान की आवाज है बच्चों की जल्दी से को हमें ले जाओ जबे लिए हाँ यहाँ पर एक बच्च्चा पांचा है नहीं ले देया है यहाँ भार शिकार का अच्चा नहीं निकाजाए हां से यह मेरा शिकार है, भुसे देदो यह मिलेगा अधरी ये पजाल तुम्हारे परिवार का सदस्पन चुका है चले जाओ तुम्हें अकेला छोड़ दो शेर खान ठीक है मैं तुम्हें एक बार फिर चीतावनी दे रहाओ मोती तुम्हें इसका मज़ा चखाऊँगा तुम्हें लगता है हम इसे पाल सकेंगे पर तुम्हें तो फैसला कर लिया है चमेली क्यों हां मैं इसे पालूंगी तो तुम इस मनुष्य के बच्चे को पालना चाहती हो इसे यहां रखके हम मुसिबत में पर सकते हैं शेयर खान इसके पीछे पड़ा है शायर इसलिए कि इसके माबाप मर गए हैं क्या इस हाल में इसे अकेला छोड़ देना ठीक होगा शेयर खान मुसिबत करेगा ठीक है इसे नदी में फ्लिक देते हैं अपनी पंचायच से इसका फैसला करवाते हैं जैसा कि आप जानते हैं इस बच्चे को मौती और उसका परिवार तभी गोत ले सकता है जब हमारे बिरादरे के दो सलस्य वाजी उजाए लेकिन मौती और जबेली को छूड़कर जबाब दीजे आप सब को यह मन्जूर है बोलो मन्जूर है अब क्या होगा तो बच्चा यहां सुरक्षित है मुझे बड़ी खुशी होगी कि मेरी भी रायमान ली जाए शांती भालू हमारा अच्छा दोस्त है वो जंगल के कानून और नियम का पालन भिकरता है हमें इसकी बाद शांती से सुननी चाहिए बहुत शुक्रिया सर पंच दोस्तों मनुष्यक के बच्चे से हमें कोई नुकसान नहीं होगा मैं आश्वासन देता हूँ ये बिचारा तो केवल हमारे बच्चों के साथ खेलना जाता है आप देख सकते हैं ना तो इसके पंचे है ना तो इसके नुकेले दाल है आपको इससे डरने की कोई जूरत नह दन्यवार भालू भाई, मैं तो इस बच्चे के साहसे दंग रह गया पर हमें एक और सदसी के आजाईए मैं कुछ कहूँ हाँ, मैं वैसे तो मुझे आप लोगों की विरादरी में बोलने का हक नहीं है परन्तु जंगल के नियम के अनुसार मैं आपको इस बच्चे के बदले में एक भैस या कोई और जानुवर देने को तयार हूँ अच्छा ठीक है बगीरा पर तुम बच्चे के साथ करोगे क्या मुझे विश्वास है कि भालू इसका पूरा ख्याल रखेगा क्यों भालू? कौन? क्या तुम्हें भैस का उपहार स्विकार है? चांते लेकिन क्यों बगीरा? इस बच्चे के माता पिता मर चुके है क्या तुमने मारा उने? नहीं, लेकिन वो सब मेरी गलती से हुआ सुनो सब, बगीरा शेर खान को मनुष्वों का शिकार करने से रोकने की कोशिश कर रहा था तब ही वो दुरगटना हुई बगीरा, तुमने ऐसा क्यों किया? क्योंकि बगीरा नहीं चाहता था कि हम पर कोई विबत्ती आए है न बगीरा? मैंने ठीक किया बगीरा, अब तुम्हें शर्मानी की कोई जुर्रत नहीं मोती जो कह रहा है, ठीक कह रहा है क्या तेह हुआ? आप लोगों को भैस विकार है या नहीं? सरबंच मैं सुन रहा हूँ बगीरा हमारा मित्र है और इसने हमारे हित में ये कदम उठाया हम लोग बच्चे के बदले बैंस ले लेंगे किसी को अइतराज हो तो सामने आए बोलो भाई हो अब मनुष्य का ये बच्चा इस जंगल का एक सिदस्य से बन गया है और हम इसे क्या बोला है? मैंने सुना था मैंने साथी अटना है इसके मह बाती से मघली का दरपका रहा थे मघली इबरा प्यारा नाम है है मघली तेंड कीरा को है इसका की मघली का इतरा है प्याज़ा को इसे जूहादो झाहा! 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 झाहाओ! झाहाा! प्लॉँभप्ट प्लॉभप् Umu